पिछले प्रवचन में चौदहवें श्लोक पर चर्चा हुई थी। गीता में सामान्यतः दार्शनिक विवेचन अधिक नहीं है, किंतु कहीं-कहीं भगवान की ऐसी उक्तियां हैं जिनसे दार्शनिक पक्ष ध्वनित होता है, जैसे कि चौदहवें श्लोक में जहां माया का वर्णन हुआ है। इसमें भगवान ने माया को अपनी शक्ति बताकर उसे दैवी कहा है। माया को हम मिथ्या भी कह सकते हैं और दैवी भी। दोनों पक्ष सही हैं, केवल दृष्टिकोण का भेद है। ज्ञान योग की दृष्टि से माया मिथ्या है और भक्ति योग की दृष्टि से वह दैवी शक्ति है। श्री रामकृष्ण के अद्वैत वेदांत के गुरु थे श्रीमद तोतापुरी जी। वे ज्ञानयोगी थे, ब्रह्म सत्यम जगन मिथ्या के तत्व में प्रतिष्ठित थे, अतः उनकी दृष्टि में माया मिथ्या थी। किंतु श्री रामकृष्ण ज्ञान योग के साथ साथ भक्ति योग में भी प्रतिष्ठित थे, अतः उनकी उदार दृष्टि में माया ईश्वर की शक्ति थी तथा वे इसे ही जगन्माता कहकर भी पुकारते थे। श्री रामकृष्ण जब जगन्माता का नाम लेकर तालियां बजाते तब तोतापुरी व्यंग्यपूर्वक कहते, यह क्या रोटी ठोकता है? किंतु श्री रामकृष्ण कहते, नहीं महाराज, ब्रह्म की भांति ही मेरी जगदम्बा भी सत्य है। वैसे ही जैसे अग्नि और उसकी दाहिका शक्ति दोनों अभिन्न और सत्य हैं। और हम सभी जानते हैं कि अंत में तोतापुरी महाराज को भी इस सत्य का अनुभव हुआ तथा उन्होंने भी उसे स्वीकार किया। उन्होंने भी यह मान लिया कि जगन्माता की कृपा से ही मनुष्य को माया के सच्चे स्वरूप का ज्ञान होता है, अतः उनकी शरण में जाना चाहिए। ईश्वर की शरण लेना यही एकमात्र उपाय है। केवल ज्ञान अर्थात कोरे शास्त्र ज्ञान के बल पर मनुष्य माया के पार नहीं जा सकता। यहाँ शरणागति का भाव हमारे समक्ष रखा गया, जिसे मैंने गीता के दर्शन कहा है। अब न मां दुष्कृतिनो मूढाः प्रपद्यन्ते नराधमाः माययापहृतः ज्ञाना आसुरं भावमाश्रिताः। दुष्कृतिनः दुष्कर्म करने वाले, मूढ़ाः विवेकहीन, मायया अपहृत ज्ञानाः माया द्वारा हरे हुए ज्ञान वाले मोहग्रस्त, नराधमाः नीच लोग, आसुरम असुरों की तरह, भावम स्वभाव को, आश्रिताः आश्रय करके, माम मेरा, न प्रपद्यन्ते भजन नहीं करते। इस श्लोक का वाच्यार्थ ऐसे हुआ, आसुरी स्वभाव के आश्रित माया द्वारा जिनके ज्ञान हर लिया गया है, दुष्कर्म करने वाले मूढ़ नराधम, ऐसे लोग मेरा भजन नहीं करते। पहले कहा था, मामेव ये प्रपद्यन्ते मायाम एताम तरन्ति ते। जो मेरे पास आते हैं, मेरा भजन करते हैं, वे माया को पार कर जाते हैं। किंतु यहाँ प्रश्न उठता है कि फिर सभी लोग भगवान की शरण में क्यों नहीं चले जाते? इस श्लोक में भगवान ने पांच ऐसे विशेषण लगा दिए कि ऐसे ऐसे व्यक्ति मेरे पास नहीं आ सकते। ये विशेषण है, प्रथम दुष्कृतिनः, जो कुकर्मी है। द्वितीय मूढ़ाः, जो मूर्ख अविवेकी है। तृतीय नराधमाः, जो नराधम नीच है। चतुर्थ मायया अपहृत ज्ञानाः, माया द्वारा जिनका ज्ञान हर लिया गया है। पंचम आसुरम भावमाश्रिताः, जो आसुरी पशु प्रवृत्ति के अधीन हैं। इस पर थोड़ी चर्चा करें। दुष्कृतिनः, दुष्कर्म कौन करते हैं? वही व्यक्ति करता है जो चिंतनशील नहीं है, जो अविवेकी है। वह माया को माया के रूप में न देखकर उसे ही सत्य समझ लेता है। परिणाम स्वरूप उसकी वृत्तियां लगातार भोगों की ओर ही दौड़ती रहती है। इस प्रकार वह नास्तिक हो जाता है। ऐसे दुष्कर्मी भगवान के पास आने में समर्थ नहीं होते। मूढ़ाः, मूढ़ का अर्थ है निपट अज्ञानी। ये लोग ईश्वर तथा आध्यात्मिक जीवन के संबंध में कुछ नहीं जानते, इसलिए मेरे पास नहीं आते। नराधमाः, ये ऐसे लोग हैं जो मेरे संबंध में थोड़ा बहुत जानते तो हैं, किंतु मेरी ओर आने की उनके मन में प्रवृत्ति नहीं होती। यही नराधम नरों में अधम अर्थात नीच होते हैं। मायया अपहृत ज्ञानाः, ये ऐसे लोग हैं जो ईश्वर के संबंध में जानते तो हैं, किंतु वे अपने प्रबल अहंकार के कारण कहते हैं कि जब तक तर्क के द्वारा ईश्वर का अस्तित्व प्रमाण नहीं जाता, तब तक हम उसके विषय में नहीं सोचेंगे। इन लोगों ने ईश्वर के संबंध में विचार किया है, तर्क किया है, किंतु इनके जीवन में अभिमान के रूप में आने वाली माया इतनी प्रबल होती है कि इनका ज्ञान उससे ढक जाता है और इसी कारण ये लोग ईश्वर के पास पहुंचने में असमर्थ होते हैं।
आसुरी भावम आश्रिताः, ईश्वर से द्वेष करने वाले जैसे रावण। क्या रावण नहीं जानता था कि राम ही ईश्वर के अवतार हैं? जानता था, किंतु अपने आसुरी स्वभाव के कारण वह भगवान से द्वेष करता था और इसी कारण ईश्वर के पास जाने में असमर्थ रहा। ये ईश्वर द्वेषी लोग ही आसुरी भाव के आश्रित होते हैं। कौन-कौन लोग उनके पास नहीं जा सकते, भगवान द्वारा यह बताने का तात्पर्य क्या है? यहाँ संकेत क्या है? संकेत यह है कि ईश्वर के पास वे ही लोग जा सकते हैं जो दुष्कर्मों को त्याग करें, जिनके मन में ज्ञान हो, ईश्वर प्राप्ति का अभिलाषा हो, जो अभिमानी व कुतर्की न हो, जो आसुरी भाव के आश्रित अर्थात ईश्वर द्वेषी न हो। केवल ऐसे लोग ही ईश्वर को पा सकते हैं, उसके पास जा सकते हैं। श्री रामकृष्ण देव के दिव्य जीवन को देखने पर कभी-कभी यह शंका उठती है कि उनके पास तो गिरीश घोष जैसे दुष्कर्मी लोग भी आए थे, किंतु उन्होंने तो ईश्वर को पा लिया। इसका उत्तर यह है, गिरीश दुष्कर्मी तो थे, किंतु उनके मन में श्री रामकृष्ण के प्रति अगाध विश्वास था। उसी विश्वास के चलते धीरे-धीरे उनके सभी दुष्कर्म छूट गए। किंतु जिन लोगों के मन में श्रद्धा विश्वास नहीं था, वे श्री रामकृष्ण के संपर्क में आकर भी ईश्वर को न पा सके। हाजरा महाशय वैसे ही एक व्यक्ति थे। ये दक्षिणेश्वर में श्री रामकृष्ण देव के पास ही रहते थे, किंतु उनके मन में दृढ़ विश्वास या श्रद्धा नहीं थी। कभी-कभी तो वे श्री रामकृष्ण देव को बहुत बड़ा महापुरुष समझते थे, किंतु फिर सोचने लगते, अरे ये तो गांव के एक अनपढ़ व्यक्ति हैं, गंवारू भाषा बोलते हैं, ये भला कभी महापुरुष हो सकते हैं? मैं तो उनसे बहुत अधिक जानता हूँ, अतः ज्ञानी हूँ। अपने इस अहंकार तथा अविश्वास के कारण ही हाजरा ईश्वर के निकट न जा पाए। इसके पश्चात अगले श्लोक में भगवान बताते हैं कि कितने प्रकार के लोग मुझे भजते हैं। चतुर्विधा भजन्ते मां जना सुकृतिनोऽर्जुन, आर्तो जिज्ञासुरर्थार्थी ज्ञानी च भरतर्षभ। भरतर्षभ, हे भरतश्रेष्ठ, अर्जुनः अर्जुन, आर्तः पीड़ित दुखी, जिज्ञासुः जानने को उत्सुक, अर्थार्थी धन सुखादि पाने के इच्छुक, ज्ञानी च और ज्ञानी, चतुर्विधाः चार प्रकार के, सुकृतिनः पुण्यकर्मी, जनाः मनुष्य, माम मुझे, भजन्ते भजते हैं।
इस श्लोक का वाच्यार्थ है, हे भरतश्रेष्ठ अर्जुन, दुखी पीड़ित, ज्ञानेच्छु, धन संपत्ति आदि चाहने वाले तथा तत्वज्ञानी, ये चार प्रकार के सत्कर्म संपन्न लोग मुझे भजते हैं। भगवान ने इन चारों को भक्त कहा है। भक्त इसीलिए कहा कि ये लोग सुकृतिनः हैं, अच्छे कर्म करने वाले हैं, और कहा कि मुझे भजते हैं। भक्ति शब्द भज धातु से व्युत्पन्न है। भज धातु के कई अर्थ होते हैं। एक अर्थ होता है बांटना, भागो भक्ति ही, भक्ति बांट देती है। एक और संसार और दूसरी ओर ईश्वर। भक्त वही है जो संसार को छोड़कर ईश्वर को पकड़ता है। दूसरा अर्थ है भजनम नाम रसनम, भजन करना अर्थात रस लेना। जिस प्रकार पशु जुगाली करते हैं, जो चारा खाया था उसे ही थोड़ा थोड़ा पुनः मुंह में लाकर उसे चबाते हैं, उसका रस लेते हैं, उसी प्रकार हमने ईश्वर के विषय में जो पढ़ा या सुना है उसका बार बार चिंतन करना, उस पर मनन करना, यह भी तो भक्ति है। अतः उपरोक्त चारों प्रकार के लोग भक्त हैं। आर्तः अर्थात जो विपत्ति में पड़ने पर ईश्वर की शरण में जाता है, ईश्वर का भजन करता है। संभवतः सुख सुविधा के समय वह भले ही ईश्वर का स्मरण नहीं करता, किंतु दुख या विपत्ति आने पर अवश्य ही उनका स्मरण करता है। जिज्ञासु अर्थात जो जानने का इच्छुक है, ज्ञान पाना चाहता है, ईश्वर के स्वरूप को समझना चाहता है, अतः वह भी भक्त है, क्योंकि वह ईश्वर का स्मरण करता है। अर्थार्थी अर्थात धन संपत्ति या अन्य किसी लाभ की इच्छा से किसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए भगवान का स्मरण करता है, उनसे प्रार्थना करता है, वह भी भक्त है। ज्ञानी, जिसे ईश्वर के स्वरूप का पूरी तरह ज्ञान हो गया है, जो उन्हीं में समाहित है, वह भी भक्त है। ये जो चार प्रकार के भक्त हैं, आर्त, जिज्ञासु, अर्थार्थी और ज्ञानी, इनमें हर परवर्ती श्रेणी अपने पूर्ववर्ती से कुछ उच्चतर है। आर्त भक्त का सोपान सबसे नीचे है, जिसमें व्यक्ति विपत्ति में पड़ने पर भगवान को पुकारता है। उससे ऊपर के सोपान में है जिज्ञासु। इससे भी ऊपर सोपान है अर्थार्थी का, जो किसी प्रयोजन की सिद्धि के लिए भगवान को भजता है। बड़ा विचित्र सा लगता है कि जिज्ञासु की अपेक्षा अर्थार्थी ऊपर के सोपान में कैसे है।
इसका कारण यह बताया गया है कि जिज्ञासु अभी तक ईश्वर के अस्तित्व रूप आदि के संबंध में निस्संदिग्ध नहीं हो पाया है, किंतु जो अर्थार्थी है वह ईश्वर के अस्तित्व के संबंध में पूर्णतः आश्वस्त है। उसके मन में इस संबंध में कोई संदेह नहीं है, इसलिए वह ईश्वर से अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए प्रार्थना करता है। इन चार प्रकार के भक्तों में भी ज्ञानी विशेष या श्रेष्ठ है, सबसे ऊपर के सोपान पर है। यह बात भगवान आगे कहते हैं। तेषां ज्ञानी नित्ययुक्त एक भक्तिर्विशिष्यते प्रियो हि ज्ञानिनोत्यर्थम् अहं स च मम प्रियः। इस श्लोक का पदार्थ ऐसा है, तेषां उनमें, नित्ययुक्तः सदा मुझ में निमग्न चित्त, एक भक्ति ही केवल मेरी भक्ति करने वाला, ज्ञानी तत्वज्ञ, विशिष्यते श्रेष्ठ है ही क्योंकि अहम मैं, ज्ञानिनः ज्ञानी का, अत्यर्थम अत्यंत, प्रियः प्रिय हूँ, च और, सह वह, मे मेरा, प्रिय प्रिय है। इस श्लोक का वाच्यार्थ है, इन चार प्रकार के भक्तों में चित्त को सदा मुझ में निमग्न रखने वाला, केवल मेरी ही भक्ति करने वाला तत्वज्ञ व्यक्ति ही श्रेष्ठ है, क्योंकि ज्ञानी को मैं अत्यंत प्रिय हूँ तथा वह भी मुझे बड़ा प्रिय है। इन चार प्रकार के भक्तों में ज्ञानी विशेष या श्रेष्ठ क्यों है? इसके दो कारण हैं। एक तो वह नित्य युक्त है, अन्य लोग सदैव ईश्वर से युक्त नहीं हैं। आर्त जब संकट में है तभी ईश्वर का स्मरण करता है। अर्थार्थी अपनी कामना पूर्ति के लिए ईश्वर को पुकारता है और उसी समय ईश्वर से युक्त होता है। जिज्ञासु जिस समय जानना चाहता है उसी समय ईश्वर का चिंतन करता है, सदैव नहीं। किंतु ज्ञानी ही ऐसा है जिसके ईश्वर स्मरण में कहीं खंड नहीं, व्यवधान नहीं पड़ता। वह सदैव एकरस होकर ईश्वर का स्मरण करता रहता है, अतः नित्य युक्त है। दूसरी विशेषता, वह एक भक्ति है, एक निष्ठ है। ज्ञानी ईश्वर को अपना स्वरूप समझता है, अतः उसकी भक्ति और निष्ठा अचल हो जाती है। अपने स्वरूप ईश्वर में निमग्न होने के कारण वह अन्य किसी की भक्ति नहीं करता, इसी कारण वह एक भक्ति है, अतः श्रेष्ठ है। वेदांत शास्त्र में भी ऐसे ही ज्ञानी को गुरु माना गया है।
जो कि श्रोत्रिय और ब्रह्मनिष्ठ है। श्रोत्रिय अर्थात श्रुतियों में पारंगत हो तथा ब्रह्मनिष्ठ अर्थात उसकी निष्ठा एकमात्र ब्रह्म में ही हो। यहाँ कभी-कभी कुछ साधकों के मन में यह प्रश्न उठता है कि रामकृष्ण तो शास्त्रज्ञ नहीं थे, उन्होंने संस्कृत और वेदांत नहीं पढ़ा था, तब क्या वे श्रोत्रिय नहीं थे? एक विहंगम दृष्टि से यदि हम उनके जीवन का अवलोकन करें तो यह स्पष्ट दिख पड़ेगा कि उनके जीवन और उपदेशों में वेदांत सहित सारे शास्त्र मूर्तिमान हो उठे थे। इसलिए तो स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था, इस बार भगवान ने शास्त्रों को प्रमाणित करने के लिए ही निरक्षर के रूप में अवतार लिया है। उस समय के बड़े पंडितों ने श्री रामकृष्ण के अनुभूतियों के विषय सुनकर कहा था कि आपके अनुभव तो वेद वेदांत के भी पार चले गए हैं। अतः यह स्पष्ट है कि श्री रामकृष्ण ब्रह्मनिष्ठ होने के साथ ही साथ श्रोत्रिय भी थे। पुनः इन ज्ञानी भक्तियों के विशेषता बताते हुए भगवान कहते हैं, उदारा सर्व एवैते ज्ञानी त्वात्मैव मे मतम् आस्थितः सह युक्तात्मा मामेवान उत्तमां गतिम्। इस श्लोक का पदार्थ है, एते ये सर्वे एव सभी उदाराः श्रेष्ठ महान है, तु किंतु ज्ञानी तत्वज्ञ आत्मा एव मेरा आत्मस्वरूप ही है, मैं मेरा मतम मत है ही क्योंकि सहयुक्तात्मा वह ज्ञानी मुझ में निमग्न चित्त है, अनुत्तमाम सर्वोत्तम गतिम गति माम एव मुझ में ही आस्थितः आश्रय किए हैं। इस श्लोक का वाच्यार्थ है, ये सभी प्रकार के भक्त श्रेष्ठ हैं, किंतु ज्ञानी मेरा आत्मस्वरूप है। यह मेरा मत है, क्योंकि वह ज्ञानी मुझ में निमग्न चित्त है तथा सर्वोत्तम गति रूप मुझको ही आश्रय किए हैं। टीकाकारों ने कहा है कि ये चारों प्रकार के भक्त उदार अर्थात श्रेष्ठ हैं। फिर ज्ञानी का तो कहना ही क्या, वह तो भगवान की आत्मा ही है, क्योंकि ज्ञानी ही उनके स्वरूप को संसार के समक्ष प्रकट करता है। ईश्वर को हम कैसे समझ पाते हैं? किस माध्यम से हमें उसका ज्ञान होता है? तत्व की दृष्टि से कितने लोग ईश्वर की धारणा करने में समर्थ होते हैं?
जिस समय वह ईश्वर तत्व किसी महान व्यक्ति के रूप में धरती पर प्रकट होता है, जिसे हम अवतार, मसीहा आदि कहते हैं, तभी हमें ईश्वर तत्व की कुछ धारणा हो पाती है। यदि बुद्ध, महावीर, शंकराचार्य, चैतन्य महाप्रभु, रामकृष्ण, विवेकानंद आदि को लोगों ने न देखा होता, उनके चरित्र एवं लीलाओं का ब्यौरा हमारे पास न होता, तो क्या हम ईश्वर तत्व का कोई धारणा कर पाते? इन्हीं महापुरुषों के माध्यम से हम ईश्वर की धारणा कर उसका अनुभव कर पाते हैं। ये सब परम ज्ञानी होते हैं, ज्ञान स्वरूप होते हैं और इसीलिए भगवान की मानो आत्मा है। ऐसा परम ज्ञान क्या मनुष्य को एक ही जन्म में प्राप्त हो जाता है? नहीं, ऐसा नहीं है। भगवान यहाँ स्वयं ही कहते हैं, बहूनां जन्मनाम अन्ते ज्ञानवान् मां प्रपद्यते वासुदेवः सर्वमिति समहात्मा सुदुर्लभः। बहूनां बहुत, जन्मनाम जन्मों के, अन्ते बाद, ज्ञानवान ज्ञानी, सर्वं वासुदेवः यह सब कुछ वासुदेव ही हैं, इति इस प्रकार, माम मुझे, प्रपद्यते भजता है, सह वह, महात्मा महात्मा, सुदुर्लभः अत्यंत दुर्लभ है। अनेक जन्मों के अंत में जो तत्वज्ञानी यह समस्त वासुदेव ही हैं ऐसा समझकर मेरा भजन करते हैं, ऐसे महात्मा अति दुर्लभ हैं। यह सब कुछ ईश्वर ही है, वे ही एक ईश्वर विभिन्न रूपों में अभिव्यक्त हो रहे हैं। ऐसा ज्ञान मनुष्य को एक ही जन्म की साधना से नहीं प्राप्त हो जाता, उसके लिए जन्म जन्मांतर में कठोर साधना करनी पड़ती है। अतः किसी व्यक्ति के ऊंचे ज्ञान की तुलना में अपने अल्प ज्ञान को देखकर हमें निराश नहीं होना चाहिए। हमें यह सोचकर उत्साहित ही होना चाहिए कि दृढ़ संकल्प और साधना के द्वारा हम भी किसी जन्म में ऐसा ज्ञान प्राप्त करने में समर्थ होंगे। उस ज्ञान का लक्षण क्या है? वासुदेव सर्वम इति। यह जो कुछ भी है, विश्व ब्रह्मांड, सब कुछ वासुदेव ही है। ऐसी अनुभूति करके उस भाव में प्रतिष्ठित होना ही उस ज्ञान का लक्षण है। इस विषय में स्वामी विवेकानंद जी ने एक घटना का उल्लेख किया है। अठारह सौ सत्तावन साल के स्वातंत्र्य संग्राम के समय की घटना है। किसी मुसलमान ने एक हिंदू सन्यासी को छुरा भोंक दिया था।
हिंदू सिपाही उस छुरा भोंकने वाले को पकड़कर ले आए और कहा, महाराज, इसी ने आपको छुरा भोंका था। आपकी आज्ञा हो तो हम अभी इसका सिर काट डाले। उस हिंदू सन्यासी ने कहा, भाई, मुझे छुरा मारने वाला भी तो वही ब्रह्म है। यह कहते हुए उन्होंने देह त्याग दिया। सबके भीतर, यहाँ तक कि अपने हत्यारे के भीतर भी उसी एक ईश्वर तत्व के दर्शन करना पूर्ण ज्ञान की स्थिति है। यह बहुत उच्च अवस्था है तथा उनके अनेक जन्मों की साधना से ही प्राप्त होता है। किंतु आशा की बात यह है कि भले ही इस ज्ञान की प्राप्ति में अनेक जन्म लग जाए तो भी प्रत्येक व्यक्ति इस ज्ञान के अधिकारी है और किसी न किसी जन्म में वह अवश्य ही इसकी उपलब्धि करेगा। एक और घटना है, श्री रामकृष्ण जब दक्षिणेश्वर में रहते थे उस समय की। एक दिन उन्होंने देखा कि एक पागल सा दिखने वाला मैला कुचैला घनौना सा व्यक्ति काली मंदिर के प्रांगण में आया। वहां कंगालों का भोजन हो रहा था। वह व्यक्ति इतना घिनौना था कि कंगालों ने भी उसे अपने साथ बैठने नहीं दिया। तब वह उस स्थान पर चला गया जहां कुत्ते जूठी पत्ते चाट रहे थे। वह भी उन कुत्तों के साथ जूठन खाने लगे। श्री रामकृष्ण देव ने जब उसे देखा तो वे तुरंत समझ गए कि यह व्यक्ति साधारण पागल नहीं है, अपितु यह तो ज्ञानोन्मादी है। उनके मन में भय हुआ कि कहीं मेरी भी ऐसी अवस्था तो हो नहीं जाएगी। उन्होंने अपने भांजे हृदयराम को बुलाकर कहा कि देख, यह ब्रह्मज्ञानी है, इससे कुछ पूछ। वह ज्ञानोन्मादी वापस जाने लगा। हृदयराम भी उसके पीछे हो लिए। जाते जाते उसने हृदयराम को बताया, जब नाले के पानी और गंगाजल में कोई भेद न दिखे तब समझना कि ज्ञान हुआ है। यह उस परम ज्ञान का एक उदाहरण है जिसमें बोध होता है कि सब कुछ वासुदेव ही हैं। श्री रामकृष्ण के अपने जीवन में भी ऐसे अनेक अनुभव हुए थे। इसके बाद के कुछ श्लोकों में यह बताया गया है कि लोग सीधे भगवान की शरण में न जाकर भिन्न भिन्न देवताओं की शरण में क्यों जाते हैं, क्यों दूसरे देव देवताओं की पूजा करते हैं, कैसे लोग अनेक प्रकार की छोटी छोटी कामनाओं को लेकर इन देवताओं का उपासना करते हैं, इन्हीं सब का वर्णन है। किसी किसी मत के अनुयायियों ने अन्य देवी देवताओं की निंदा कर उन पर प्रहार कर एकेश्वरवाद का सिद्धांत प्रचारित करने का प्रयास किया, किंतु निंदा और प्रहार का यह रास्ता उचित नहीं है। इसे वांछित सुधार नहीं हो पाते। भगवान श्री कृष्ण ने बिना किसी निंदा प्रहार के उस एक सत्य स्वरूप परमेश्वर की ओर जाने का अभूतपूर्व उपाय बताया है और हम अगले प्रवचन में उसी पर चर्चा करेंगे।